नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है बीमारी। घर के अंदर बीमारी क्यों बनी रहती है? हमने अपना घर एज पर Vastu बनाया, कहीं अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी और फिर भी घर के अंदर बीमारी बनी हुई है, तो ऐसा क्या कारण बनता है जिसकी वजह से घर के अंदर बीमारी बनी रहती है? आपका अपना घर South Facing है, आपका अपना मेन गेट साउथ ईस्ट के भाग में लगा हुआ है, अंदर का सारा स्ट्रक्चर एज पर Vastu बना हुआ है और फिर भी घर के अंदर बीमारी है। क्या आपने अपने घर में नोट किया जो आपका फ्रंट का भाग है, जो आपका अपना मेन गेट है, इस हिस्से की आपके यहाँ हर रोज धुलाई जरूर होती होगी, क्योंकि जो हमारा मेन गेट होता है, मेन गेट के ठीक सामने कार पोर्च का भाग भी बनाया जाता है और जो भी अपना फ्रंट का भाग होता है उसमें घर की लेडीज़ या जो मेड आती है वो इस फर्श की धुलाई जरूर करती है ताकि घर साफ सुथरा हो जाए। और जब घर की फर्श की धुलाई करते हैं तो जो आपका साउथ का भाग है इसमें आपके यहाँ हर रोज पानी आना शुरू हो जाता है और जब फर्श के ऊपर पानी गिरता है तो घर के अंदर बीमारी हमेशा बनी रहेगी, वो बीमारी जाने का नाम नहीं लेगी। एक बीमारी हटती है तो दूसरी आ जाएगी, दूसरी हटती है तो तीसरी आ जाएगी। आपका पैसा बीमारी में ज़्यादा खर्च होगा। आपको लगता है कि आपके यहाँ इस तरह की समस्या है, क्योंकि मेरा तो अपना अनुभव है, मैं बहुत सारी साइट्स ऐसी देखता हूँ जिसमें साउथ के भाग में, साउथ ईस्ट के भाग में पानी का इस्तेमाल करते हैं। मैक्सिमम घरों में जो पार्किंग का एरिया होता है, जो मेन गेट होता है, उस एरिया की हमेशा धुलाई की जाती है और जब भी साउथ के भाग में फर्श के ऊपर पानी गिरता है तो घर के अंदर बीमारी हमेशा बनी रहती है और बीमारी के कारण पैसा भी खर्च होता है। आपके यहाँ भी इस तरह की समस्या है तो मैं आपको एक बात कहूँगा कि आप अपने यहाँ फ्रंट के भाग में, साउथ ईस्ट के भाग में, साउथ के भाग में पानी गिराना बिल्कुल बंद कर दें। ऐसा करने से आपके यहाँ से बीमारी खत्म हो जाएगी, बीमारी चली जाएगी और आपका जो पैसा बीमारी में जाता है वो पैसा भी जाना बंद हो जाएगा। आपकी सेविंग प्लस हो जाएगी और घर में रहने वालों का सभी का स्वास्थ्य भी अच्छा हो जाएगा। साउथ ईस्ट के भाग में, साउथ के भाग में जब भी पानी गिरता है घर के बच्चों पर और जो घर की महिला है, जो लेडीज़ है, उसके ऊपर इफेक्ट ज़्यादा आता है। घर के बच्चे बीमार रहेंगे और जो घर की लेडीज़ है, जो महिला है, वो भी बीमार रहेगी। अगर लगातार बहुत लंबे समय से आप इस हिस्से में पानी डालते हैं तो आपके यहाँ कोई ना कोई बड़ी बीमारी भी जरूर लग गई होगी। आपको लगता है कि आपके यहाँ साउथ के भाग में पानी गिरता है, साउथ ईस्ट के भाग में पानी गिरता है और बीमारी बनी हुई है, तो मैं आपको एक बात कहूँगा कि आप इस हिस्से की धुलाई करना बिल्कुल बंद कर दें। कोशिश करें कि झाड़ू से ही सफाई करें। बहुत सारे घर ऐसे भी है जहाँ धुलाई नहीं करते, सिर्फ पोछा लगाते हैं। आपके यहाँ पोछा लगाया जाता है, आप खुद लगाते हैं या आपकी अपनी मेड लगाती हैं, तो होता क्या है, जो बाल्टी के अंदर गंदा पानी होता है, जो पोछे का पानी होता है, उस पानी को जो आपका मेन गेट है इसके रैंप के ऊपर डाल देते हैं और फिर इसको साफ करने के लिए एक या दो बाल्टी साफ पानी की भी डाल देते हैं। इसके कारण आपके यहाँ हर रोज साउथ ईस्ट के भाग में, साउथ के भाग में पानी आ ही जाता है, जिसके कारण घर के अंदर बीमारी बनी रहती है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपके यहाँ पोछा लगाया जाता है तो आप पोछा लगाएं, कोई दिक्कत नहीं है। कोशिश करें कि पोछा ज़्यादा गीला ना हो, यानी फर्श पर जब पोछा लगाएं तो वो ज़्यादा गीला करके ना लगाएं। और जो बाल्टी के अंदर गंदा पानी होता है उस गंदे पानी को आप बाहर रैंप पर ना डाल के उसको आप नाली के अंदर डालें। ऐसा करने से आपके यहाँ, आपके घर के अंदर से बीमारी ख़त्म हो जाएगी और जो पैसा आपका बीमारी में वेस्ट होता है, बीमारी में खर्च होता है, वो पैसा भी आपका सेविंग होना शुरू हो जाएगा। जो बातें मैंने आपको बताई है, ये बातें मैंने आपको अपने अनुभव की बातें बताई है। ये काम आप अपने यहाँ ज़रूर कीजिए, ज़रूर आपको Health में रिलीफ ज़रूर मिलेगा और धीरे-धीरे करके जो पैसा आपका बीमारी में जाता है वो पैसा भी सेविंग होना शुरू हो जाएगा। सिर्फ आपने अपने फ्रंट के भाग से पानी का काम करना बिल्कुल बंद करना है। जो बातें मैंने आपको बताई है, जिस व्यक्ति का घर South Facing है उस घर में फ्रंट के भाग में या तो धुलाई होती है या पोछा लगता है और वो पानी आपके साउथ के भाग में जरूर गिरता है। तो मैं आपको एक बात कहूँगा कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी, पसंद आई तो इसको शेयर ज़रूर करना। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।